आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। अगर आपने बैंक अकाउंट की डिटेल नहीं दी जीएसटीएन को तो आपके ऊपर पचास हजार की Penalty लग जाएगी। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि एक नोटिस अभी अभी हमारे सामने आया है तेरह अगस्त को। अब इस नोटिस का टाइटल पढ़ो, सेक्शन 125 और रूल टेन ए। क्या लिखा हुआ है जी? Rule ten A. Rule ten A की बात कर रहे हैं ये लोग। कहते हैं कि अगर आपने रूल टेन ए का वॉयलेशन करा तो हम सेक्शन 125 में आपको Penalty लगा देंगे। और आपको पता है कि जो सेक्शन 125 में Penalty लगती है वो कितनी Penalty लगती है? पच्चीस हजार सीजीएसटी और पच्चीस हजार एसजीएसटी। ये Penalty इन्होंने लगाकर नोटिस भेजा है और क्या कहा है कि इसका रिप्लाई आप हमें 19 अगस्त तक कर दो। तो क्या कहता है नोटिस? नोटिस कहता है कि non submission of bank detail, आपने BANK DETAIL सबमिट नहीं करी, non compliance of rule ten A, तो आपने रूल टेन ए का नॉन कंप्लाइंस कराए, तो इस वजह से हम आपसे ज्यादा Penalty नहीं मांग रहे। सीजीएसटी में पच्चीस हजार मांग रहे हैं और एसजीएसटी में पच्चीस हजार मांग रहे हैं, पचास हजार की Penalty हमसे मांग रहे हैं। अब क्वेश्चन ये आता है क्या ये नोटिस सही है या गलत है, क्या हमारे को ये Penalty पे करनी पड़ेगी या नहीं? इसके लिए मैं आपको ले जाना चाहता हूं रूल्स पर, जहां पर रूल टेन ए लिखा हुआ है, और आप इस क्लाइंट का रजिस्ट्रेशन चेक कर सकते हैं। इस क्लाइंट को रजिस्ट्रेशन मिला था 18 जून 2021 को, अभी दो महीने भी नहीं हुए GST का रजिस्ट्रेशन लिए और इस पर पचास हजार की Penalty का नोटिस आ गया। ऐसा व्यक्ति तो डरेगा GST रजिस्ट्रेशन लेने से, क्योंकि इस व्यक्ति ने वॉलेंट्री रजिस्ट्रेशन लिया है। तो अब यहां पर देखने वाली बात है कि रूल टेन ए कहता क्या है, क्या ये पचास हजार की Penalty की बात करता है? तो पढ़िएगा रूल टेन ए। जब हम रूल टेन ए पढ़ते हैं तो रूल टेन ए में लिखा हुआ है कि आपको बैंक अकाउंट की डिटेल फर्निश करनी है। कब करनी है? यहां पर यह लिखा हुआ है not later than forty five days, पैंतालीस दिनों के अंदर अंदर आपको ये डिटेल फाइल करनी है। इसका मतलब अगर आपको रजिस्ट्रेशन मिला था अट्ठारह जून को, अगर रजिस्ट्रेशन मिला था अट्ठारह जून को, तो इसमें 45 डेज आप ऐड कर लो, तो आपको ये फाइल करनी थी डिटेल। अगर मैं बात करूं, हालांकि यहां पर रूल में क्लियर लिखा है 18 जून के बाद 45 दिन ऐड कर लेना, और अगर उससे पहले आपकी कोई थ्री बी की डेट आती है तो भाई जून की थ्री बी की डेट कब आई होगी? जून की थ्री बी की डेट आई होगी 20 जुलाई, 22 जुलाई, 24 जुलाई। तो आपको 24 जुलाई तक ये बैंक अकाउंट डिटेल फाइल करनी थी, आपने नहीं करी। अगर हम 45 डेज को मानते हैं तो ये हमें डिटेल कब तक करनी थी? 18 जुलाई, 30 दिन हो गए, 15 दिन और कर लो, 2 अगस्त।
आपने रूल टेन ए का वॉयलेशन कर दिया तो इसलिए हम Penalty लगा रहे हैं। लेकिन यहां पर समझना, एक रूल दिया गया है रूल नंबर 21, मैं आपको वो भी पढ़ाता हूं, जरा ध्यान से पढ़ना इस रूल नंबर 21 को। रूल नंबर 21 कहता है कि registration to be cancel in certain cases, कि हम तुम्हारा रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देंगे कुछ केसेस में अगर आपने ए बी सी डी इनका वॉयलेशन करा। और उसमें एक वॉयलेशन ये है कि अगर आपने रूल टेन ए का वॉयलेशन करा तो हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ पर आपको बात को समझना है कि भाई मान लो मिस्टर एक्स है, मैं कपिल जैन हूँ, मेरे से ये रूल का वॉयलेशन हो गया टेन ए का। जब मेरे से टेन ए का वॉयलेशन हो गया तो आप मेरे ऊपर रूल 21 लगाओ ना, आप रूल 21 क्यों नहीं लगा रहे? आपने सेक्शन 125 क्यों लगा दिया? सेक्शन 125 में 50,000 की Penalty है। तो आप मुझे यहां पर यह बताओ, आप हर जगह सेक्शन 125 लगाकर Penalty लगा रहे हो, एक बार सेक्शन 125 को भी पढ़ लो। सेक्शन 125 क्या कहता है? जनरल Penalty लगाएंगे, any person who contravenes any of the provision of this act और rule made there under for which no penalty is separately provided. तो भैया अगर आप इस सेक्शन को यूज करते हो तो ये तो बड़ा ड्रैगन सेक्शन हो जाएगा, हर जगह तुम सेक्शन 125 लगा दोगे। तो मेरा मानना यहां है कि भाई आप सेक्शन 125 यहां पर ना लगाओ, क्योंकि यहां पर लिखा हुआ है liable to penalty which may extend to 25,000। यहां पर लिखा हुआ है कि Penalty 25,000 तक जा सकती है, लेकिन जब आप बात करते हो तो आप स्टार्टिंग ही 25,000 से करते हो। तो आप क्या बिजनेस करने दोगे असेसी को या नहीं दोगे? उस व्यक्ति ने रजिस्ट्रेशन लिया, अभी 2 महीने नहीं हुए और आपने 50,000 की Penalty लगा दी। आप रूल 21 डी लगाते ना, आप उसे एक नोटिस भेजते कि भैया आपने बैंक अकाउंट अपडेट नहीं करा तो रूल 21 डी के हिसाब से हम आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करते हैं। उस व्यक्ति के पास ये नोटिस आता तो वो उसके बाद बैंक अकाउंट डिटेल अपडेट कर देता और कहानी खत्म हो जाती। लेकिन यहां पर तुमने उसके ऊपर 50,000 की Penalty लगा दी, नोटिस भेज दिया। अब वो व्यक्ति क्या करेगा? वो व्यक्ति तुम्हारे या मेरे जैसे प्रोफेशनल के पास आएगा और हम उससे कहेंगे भैया हम चार्ज लेंगे 5,000 रुपए, तो उसे 5,000 का अननेसेसरी बर्डन हो गया। फिर हम उसका रिप्लाई करेंगे इस नोटिस का। तो यहां पर जो है, जो काम आसानी से किया जा सकता था आपने वो काम आसानी से नहीं किया। अब आप ये कहते हो जी हमारे पास तो राइट है, हम रूल 21 भी लगाकर आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर सकते हैं और हम 50,000 की Penalty भी लगा सकते हैं। मेरा मानना है गलत। आप एक गलती के लिए दोनों प्रोविजन नहीं लगा सकते। अगर आपको पनिशमेंट करना है तो आप एक प्रोविजन लगाओ, आप यहां पर दोनों प्रोविजन लगाकर ये बड़ी दिक्कत की बात है। तो मेरे हिसाब से आपको अगर प्रोविजन लगाना था तो रजिस्ट्रेशन कैंसिलेशन का लगाना था, ये वाला प्रोविजन नहीं लगाना था। और एक बात और बता दूं, मैंने आप लोगों को कितनी बार कहा है कि थोड़ी पढ़ाई कर लिया करो।
इस बार की मैगजीन में हमने अपने अगस्त एडिशन में ये वाली बात लिखी थी कि भैया पोर्टल पे फंक्शनैलिटी अपडेट हो गई है तो आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट फर्निश कर दो, लेकिन आपने बात नहीं मानी तो पचास हजार की Penalty लग जाएगी। तो कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर बताओ कि ये जो पचास हजार की Penalty लगी है ये सही है या नहीं। क्या रूल टेन ए के वॉयलेशन में क्या रूल ट्वेंटी वन को आप एक्सरसाइज कर सकते थे या नहीं? क्या डिपार्टमेंट को रूल ट्वेंटी वन लगाकर इसका रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना था या नहीं? अगर आप ये कर देते तो ये ज़्यादा सही रहता। आपने पचास हजार की Penalty लगाई है, ये गलत है, ऐसा मेरा मानना है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। अब करना क्या है भाई, रिप्लाई तो देना ही है। रिप्लाई देने से पहले अपना बैंक अकाउंट अपडेट कर लो और बैंक अकाउंट अपडेट करने के बाद उसका रिप्लाई दे दो कि सर गलती हो गई थी, कोविड की वजह से हो गई थी या कैसे भी था, हमें जानकारी नहीं थी, तो हमने इस वजह से ही अपडेट नहीं करा, अब हमने कर दिया। बैंक अकाउंट ना अपडेट करने से रिवेन्यू का हमने कोई चोरी तो करी नहीं दो महीने में, ना ही रिवेन्यू का कोई लॉस हुआ है, ठीक है, या हमारा बैंक अकाउंट सर डिले खुला है, कुछ भी कारण हो सकता है, आप वो कारण बताओ और साथ में ये रूल इक्कीस की कहानी बताओ कि भाई आप रूल इक्कीस लगा देते तो आप Penalty जरा जरा सी बातों पर ना लगाएं, इससे असेसी परेशान हो रहा है। और अगर लगा रहे हो तो दो हज़ार चार हज़ार लगा लो यार, आपने पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये लगा दी, क्लाइंट तो परेशान हो जाएगा। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्या इस तरह के नोटिस के ऊपर हमें वीडियो बनानी चाहिए या नहीं, क्या ये वीडियो फाइनेंस मिनिस्ट्री को देखनी चाहिए या नहीं, कि क्या ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की परिभाषा है जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर या हमारे पीएम मोदी साहब कहते हैं, क्या ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो रहा है? ऐसे कोई भी व्यक्ति बिजनेस नहीं कर पाएगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, वीडियो अच्छी लगी है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक लाइक करें। और एक बात और समझ लीजिए, ये जितने भी रूल्स वगैरह है हम अपने फेस टू फेस बैचेज में कराते हैं, हम अपनी Pen Drive classes में कराते हैं। तो अगर आपको हमारी Pen Drive classes लेनी है तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके ले सकते हैं, हमारी मैगजीन लेनी है इस नंबर पर व्हाट्सअप करके ले सकते हैं, जिससे आप भी अपडेट रहें और इस तरह की Penalty से बच सकें। चलिए इस वीडियो को हम यहीं फिनिश करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। Thank you for watching.